अगर आपको ये लगता है कि आपके स्कूल का रिकॉर्ड या फिर आपके हॉस्पिटल का रिकॉर्ड या फिर म्यूनिसिपैलिटी का रिकॉर्ड आपके Date of Birth का कंक्लूसिव प्रूफ है तो आप एक बहुत बड़े भ्रम में जी रहे हैं। नमस्कार, मैं Madhav Prakash, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में तहे दिल से स्वागत करता हूँ। देखिए, आपने तो सुना होगा कि अगर कोई क्राइम होता है, कोई जुर्म होता है तो जो जिसने जुर्म किया है, अगर उसकी उम्र 18 साल से ऊपर है तो उसके लिए अलग सजा है, और अगर 18 साल से नीचे है तो उसके लिए अलग सजा है। उसके लिए स्पेशल प्रोटेक्शन है जुवेनाइल जस्टिस में। आपने ये भी सुना होगा कि अगर कोई हीनियस क्राइम होता है, जैसे कि मर्डर, तो 16 साल से ऊपर वाले के लिए अलग सजा है, 16 साल से नीचे वाले के लिए एक सजा है। लेकिन आप प्रैक्टिकल प्रॉब्लम समझिए कोर्ट में क्या आती है। जो खूनी है, जिसने खून किया है, वो बोलते हैं मैं अभी 16 साल का हुई नहीं, अभी दो महीना बचा है मेरे को 16 साल होने में, तो क्या उसकी बात मान लें? प्रोसिक्यूशन कहता है नहीं जज साहब ये तो 17 साल का है, क्या उसकी बात मान लें? अब इसके लिए बहुत सारे एविडेंसेस है। स्कूल का सर्टिफिकेट कुछ और बोलता है, नर्सिंग होम का सर्टिफिकेट कुछ और बोलता है, म्यूनिसिपैलिटी का रिकॉर्ड कुछ और बोलता है, मेडिकल रिपोर्ट जो कि हड्डियों से लेके ऑसिफिकेशन टेस्ट जो होता है, हड्डियों से उसके एज का अंदाजा लगाया जाता है, वो रिकॉर्ड कुछ और बोलता है, तो किसकी बात मानी जाए? जन्म कुंडली कुछ और बोलती है, किसकी बात मानी जाए? तो बेस्ट पीस ऑफ evidence कौन सा है Date of Birth में, ये बताऊंगा आपको आज वीडियो में। और इसको बताने के लिए पांच supreme court की रूलिंग रखूंगा आप सभी के सामने। पहली जो रूलिंग है supreme court की 2005 की है, state of Punjab versus Mohinder Singh. इसमें कोर्ट कहती है जो हॉरोस्कोप है, यानी कि जो कुंडली है, वो बहुत ही वीक पीस ऑफ evidence है और उसको प्रूव करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि प्रूव करने के लिए ये प्रूव करना पड़ेगा कि जिस इंसान ने कुंडली बनाई है उसको स्पेशल मीन्स ऑफ नॉलेज है, सब पता था कैसे कुंडली बनती है और उसने सही समय, सही डेट, सही टाइम पे उसने कुंडली बनाई थी, वरना ये evidence पूरी तरह से इनएडमिसिबल है, कोर्ट ने कह दिया अपनी जजमेंट में। और कोर्ट ने ये भी कहा है कि अगर स्कूल रिकॉर्ड मिल जाता है तो स्कूल रिकॉर्ड तो हॉरोस्कोप से बहुत ही बेहतर evidence है। कोर्ट ये भी कहती है अगर कोई भी evidence नहीं मिलता है Date of Birth का तभी हॉरोस्कोप को अकाउंट किया जाएगा, वरना नहीं। दूसरा जो केस है supreme court का वो है Satpal Singh versus state of Haryana 2010 का केस है। इसमें supreme court कहती है कि जो स्कूल का रिकॉर्ड है, सर्टिफिकेट है, उसको भी प्रूव करना पड़ेगा एडमिट कराने के लिए। और इस केस में बता दूं मैं आपको, वो स्कूल का रिकॉर्ड कॉरोबरेट नहीं हो पाया क्योंकि उसको कोई सपोर्ट नहीं मिला पीछे से। ऐसा इसलिए क्योंकि जिस समय वो जब Date of Birth लिखी जा रही थी स्कूल में, जो वो पर्सन था जिसने लिखी थी उसको ट्रेस करना लगभग नामुमकिन था। अब क्योंकि वो कॉरोबरेट नहीं हो पाया इसलिए उस evidence को डिस्कार्ड कर दिया गया इस केस में। तीसरा जो supreme court का केस है वो है मदन मोहन सिंह वर्सेस रजनीकांत, 2010 का केस है।
इस केस में supreme court कहती है कि अगर गवर्नमेंट रिकॉर्ड और स्कूल के रिकॉर्ड्स में भिड़ंत है, ये कुछ और कह रहा है, ये कुछ और कह रहा है, तो गवर्नमेंट रिकॉर्ड की बात मानी जाएगी, स्कूल रिकॉर्ड की बात नहीं मानी जाएगी, पहली बात। दूसरी बात जो ये कहता है कि जो पेरेंट की स्टेटमेंट है वो बेस्ट पीस ऑफ evidence है तब तक जब तक उसके सपोर्ट में ऐसे डॉक्यूमेंट्स है जिसमें प्रश्न चिन्ह नहीं है। और अगर प्रश्न चिन्ह है, अगर वो डॉक्यूमेंट्स इम्पीचेबल है, उस केस में जो date of birth municipal corporation के रिकॉर्ड्स में पाई जाएगी या फिर गवर्नमेंट हॉस्पिटल नर्सिंग होम के रिकॉर्ड में पाई जाएगी, वो मानी जाएगी। अगला जो supreme court का केस है वो है state of Madhya Pradesh versus Anoop Singh 2015 का केस है। ये केस ऑसिफिकेशन टेस्ट के रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑसिफिकेशन टेस्ट एक मेडिकल टेस्ट है जो कि हड्डियों से होता है। उस टेस्ट में उम्र का अंदाजा लगाया जाता है जो कि तीन चार छः महीना ऊपर नीचे हो सकती है। इस केस में एक लड़की की उम्र का पता लगाना था, तो उसके date of birth certificate और स्कूल सर्टिफिकेट को अगर मिलाया जाए तो ये पता लग रहा था कि वो लड़की 16 साल से नीचे की है। लेकिन हाई कोर्ट ने ये ना मान के ऑसिफिकेशन टेस्ट को माना, मेडिकल टेस्ट को माना और पाया कि लड़की जो है 18 साल से ऊपर है। लेकिन supreme court ने रिजेक्ट कर दिया इसको। supreme court ने बोला कि ossification test is not the sole criterion for date of birth, मतलब वो अकेला सबूत नहीं है date of Birth का तब तक जब तक कि birth certificate या फिर स्कूल सर्टिफिकेट अवेलेबल है। तो supreme court ने इस केस में स्कूल सर्टिफिकेट और date of birth certificate को माना और ऑसिफिकेशन टेस्ट को नहीं माना और लड़की की उम्र 16 साल से नीचे पाई। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट केस है supreme court का, Parag Bhati versus state of Uttar Pradesh 2016 का केस है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार आप फैक्ट समझिए शॉर्ट में क्या कहते हैं। क्राइम की सूचना मिली उनतीस छह दो हज़ार ग्यारह को और जो फादर की स्टेटमेंट थी और स्कूल का सर्टिफिकेट था वो ही कहता था कि जो बच्चे की उम्र है वो है तेरह नौ उन्नीस सौ पिचानवे। अगर आप जोड़ घटाव करेंगे तो पता चलेगा कि 16 साल से ठीक तीन महीना छोटा। अब कोर्ट को यहाँ शक हुआ तो उसने मेडिकल टेस्ट कराया, ऑसिफिकेशन टेस्ट कराया और पाया कि लड़का तो 19 साल का है। तो तीन चार छह महीना ऊपर नीचे हो सकता है ऑसिफिकेशन टेस्ट में, लेकिन तीन चार साल का डिफरेंस नहीं, इतना बड़ा डिफरेंस नहीं आ सकता। और दूसरी बात, क्राइम हीनियस था, मर्डर था। supreme court ने अपने जजमेंट के पैरा 34 में बहुत इंपॉर्टेंट बात कही है, वो ये कही है कि अगर कोई हीनियस क्राइम कमिट करता है और बाद में मैं बच्चा हूं, मैं माइनर हूं, मैं छोटा बच्चा हूं, मुझे माफ करो, इसकी चादर ओढ़ता है, तो ये अप्रोच नहीं मानी जाएगी, परमिट नहीं की जाएगी, ऐसा supreme court कहती है अपने पैरा 34 में। बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए supreme court ने इस केस में मेडिकल रिपोर्ट ऑसिफिकेशन टेस्ट को माना, जबकि पेरेंट की स्टेटमेंट जो सबसे अच्छा evidence था और स्कूल का सर्टिफिकेट उससे सपोर्टेड था, उसके बावजूद उसको रिजेक्ट कर दिया।
तो आपने देखा law में कितनी अनसर्टेनिटी है। supreme court किसी केस में कहती है कि जो पेरेंट की स्टेटमेंट है बेस्ट पीस ऑफ evidence है, लेकिन दूसरे ही केस पे उसको नकार देती है जबकि वो सपोर्टेड है स्कूल के सर्टिफिकेट से। एक केस में कहती है ossification test is not the sole criterion, और दूसरे केस में उसको मान लेती है। तो यहाँ पे कुछ फिक्स्ड क्यों नहीं है? ऐसा इसलिए क्योंकि इंडियन evidence में कंसेप्ट है appreciation of evidence, जिसमें court best piece of evidence को तलाश करती है और उसके लिए वो हर evidence को वेटेज देती है, और ये वेटेज हर फैक्ट्स के साथ डिफरेंट हो सकता है। किसी फैक्ट्स ऑफ केस में ऑसिफिकेशन टेस्ट में सबसे ज्यादा वेटेज मिलेगी, किसी में सबसे कम मिलेगी, किसी में मैट्रिकुलर सर्टिफिकेट में सबसे ज्यादा मिलेगी, किसी में सबसे कम मिलेगी। तो किसी भी केस या सूट में कोर्ट जिस evidence को सबसे ज्यादा वेटेज देगी वही evidence best piece of evidence कहलाएगा, वही माना जाएगा। Thank you.